Hello everyone, MedicoPharma Lectures के हिंदी वर्जन में मैं सुनील कुमार शाह आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं इस वीडियो में आपको एक short question के बारे में बताने जा रहा हूं जो जनरली Iron limit test में पूछता है शॉर्ट आंसर में। तो क्वेश्चन यह है कि why citric acid is used in limit test for iron. Okay, so इस वीडियो को हम एक्सप्लेन करें इससे पहले आपको बता दें कि मैंने limit test पे इंट्रोडक्टरी वीडियो बनाया है। इसके साथ साथ limit test for chloride, limit test for sulphate and limit test for iron already complete कर दिया हूँ। तो आप लोगों ने यदि मिस कर दिया है उस वीडियो को तो आप हमारे channel पे जाइए और उसमें जो pharmaceutical inorganic chemistry के English version as well as Hindi version का playlist है उसमें आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। तो वहाँ से आप उन सारे वीडियो को एक्सेस कर सकते हैं और स्टडी कर सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल आते हैं हम लोग देखते हैं कि why citric acid is used in limit test for iron. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछता है। ठीक है, तो क्यों यूज करते हैं citric acid को? तो citric acid is used to prevent the precipitation of iron as its hydroxide when ammonia is added. तो इसका मतलब क्या होता है कि ये जो हम ammonia ऐड करते हैं, ये ammonia जो हमारा Iron है उसको प्रिसिपिटेट कर देता है हाइड्रोक्साइड फॉर्म में, और जिसके चलते क्या होता है, जो हमारा Iron जो था वो क्या होता है, अवेलेबल नहीं हो पाता है thioglycolic acid के साथ रिएक्शन करने के लिए, जिसके चलते फेरस थायोग्लाइकोलेट कॉम्प्लेक्स नहीं बनता है और हमारा कलर जो होता है वो प्रोड्यूस नहीं हो पाता है। ठीक है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, citric acid को ऐड करते हैं ताकि ये citric acid ये प्रिसिपिटेट जो है उसको सोलुबलाइज करके उसको फॉर्म नहीं होने देता है, और इस तरह से जो हमारा Iron है वो टोटली अवेलेबल होता है thioglycolic acid के साथ रिएक्ट करने के लिए। ठीक है, तो इसका रिएक्शन कैसे क्या लिखेंगे, इसका रिएक्शन लिखेंगे ammonia क्या करता है वाटर के साथ, जब ammonia ऐड करेंगे तो वाटर के साथ रिएक्ट करके अमोनियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा, और यह जो अमोनियम हाइड्रोक्साइड है ये Iron के साथ जो हमारा सैंपल में है वो फेरस या फेरिक फॉर्म में है, तो उसके साथ अगर रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा, फेरस हाइड्रोक्साइड या FeOH2 या फेरिक हाइड्रोक्साइड या FeOH3। अब इस रिएक्शन को वर्ड में लिखते हैं तो ये हो गया ammonia, this is water, ये हो गया अमोनियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, और ये फिर से लिखेंगे अमोनियम हाइड्रोक्साइड जो कि रिएक्ट कर रहा है हमारा फेरस से या फेरिक से, और ये बना रहा है क्या, फेरस हाइड्रोक्साइड या FeOH2 को फेरस हाइड्रोक्साइड बोलते हैं, एंड ये जो FeOH3 है उसको क्या बोलेंगे, फेरिक हाइड्रोक्साइड। और हम लोग क्या लिखेंगे, ऐसे मिडिल ब्रैकेट दीजिए और इसमें इधर लिखिएगा कि citric acid solubilize these precipitate.
That's why we use citric acid in limit test for iron. ठीक है, तो इसके साथ साथ हम लोग इस लेक्चर के एंड में आ गए। तो हम लोग शॉर्टली एक नया लेक्चर लेके फिर से आएंगे, लेकिन अभी के लिए फिलहाल मैं आपसे विदा लेता हूँ। Thank you, thank you very much for watching us.